नमस्कार, आपका स्वागत है। आप हमारे नए दोस्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन कर लीजिएगा, आपको हर रोज़ मेरी कहानी मिलती रहेगी। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। मंजू बहू, अरे ओ मंजू बहू, सुनो तो ज़रा, देखो ना, सारा दिन काम करते करते अब दिन के एक बज गए हैं और अभी तक एक कप चाय तक नहीं मिला है हमें। सर में काफ़ी दर्द हो रहा है, ज़रा एक कप चाय बना लाना, पी लूँगी तो मेरे सर का दर्द ठीक हो जाएगा। पता नहीं यह कौन सी बीमारी लग गई है हमें, अगर चाय ना मिले तो मन बेचैन हो उठता है। माँ जी, आपके सर में दर्द हो रहा है तो आप गर्म पानी पी लीजिए ना, चाय पीने से क्या होगा? ये आपके मन का वहम है, चाय पी लेने से सर का दर्द ठीक हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जाइए जाकर गर्म पानी पी लीजिए। मेरे पास घर के और भी ढेरों सारे काम होते हैं जो कि अभी करना है, ये नहीं कि बस आपको बैठकर चाय पिलाती रहूं। तभी पड़ोस की एक चाची आ जाती है और आवाज़ लगाती है, मंजू बहू, अरे ओ बिटिया कहाँ गई? देखो ताज़े ताज़े कद्दू और बैगन लाई हूँ अपने खेत से तोड़ के, रख लो, तुम्हारे ताज़े सब्जी तुम्हें पसंद है ना, इसलिए हम तुम्हारे लिए ले आए हैं। अरे चाची जी प्रणाम, बैठिए ना, आप इतना तकलीफ़ क्यों उठा रही हैं मेरे लिए? हम तो आपके घर रोज़ जाते हैं, वहीं से उठा लेते सब्जी ले आते, आप मेरे लिए इतना कष्ट क्यों उठा रही हैं? अरे चाची जी, हमें आपकी फ़िक्र होती है ना। देखो तो ज़रा कितनी भारी है यह डलिया, इसके अंदर इतने सारे बैगन और कद्दू इतने लंबे लंबे, बहुत ही ज़्यादा भारी हो गया है। आपको कितनी तकलीफ़ हुई होगी चाची जी। आप बैठिए बैठिए, आराम कर लीजिए, बैठ जाइए आराम से। लाइए तो ज़रा इस डलिए को छोड़िए आप, मैं धीरे धीरे करके उतार लूँगी और नीचे ज़मीन पे रख दूँगी। वाह चाची जी, आपने तो मेरे पसंद की सब्जी उठा लाई है अपने खेत से। ये वाले लंबे कद्दू हमें तो बहुत स्वादिष्ट लगता है, और ये इतने बड़े बड़े बैगन, इसका तो भरता और भी स्वादिष्ट बनता है। वाह चाची जी, आप बैठिए, एक तो आपके घुटनों में दर्द रहता है और आप मेरे लिए इतने बड़े इतने सारे कद्दू और बैगन ले आई हैं। धन्यवाद चाची जी, आप बैठिए, मैं आपके लिए चाय बना लाती हूँ। इतना कहते हुए मंजू किचन में चली जाती है। तभी उसकी सास राधा आंगन में आ जाती है आवाज़ सुनकर अपनी पड़ोसन से मिलने। अरे बहन कैसी हो, सब ठीक तो है ना? हाँ दीदी, हमें क्या हुआ, बस एक तो कद्दू और बैगन ताज़ा ताज़ा खेत से लाए थे तो देने चले आए मंजू बहू को।
कहो आप कैसे हो? अरे क्या बताऊं बहन, सुबह से ना मेरे सर में काफ़ी दर्द हो रहा है, पता नहीं क्या होगा। अरे कुछ नहीं होगा राधा दीदी, आपने चाय नहीं पी होगी, हमें सब पता है। आपको तो आदत है ना, हमें सब पता है, जिस दिन आप चाय नहीं पीती हो आपके सर में दर्द हो जाता है। खैर कोई बात नहीं, मंजू बहू चाय लेकर आती ही होगी, बस आप आप पी लेना, फिर आपके सर का दर्द ठीक हो जाएगा। कुछ ही देर में मंजू दो कप चाय लेकर आती है। राधा जी को लगता है चलो अब हमें भी चाय पीने को मिलेगा और मेरे सर का दर्द ठीक हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मंजू चाय लेकर तो आती है, पर एक अपनी पड़ोसन चाची को देती है और दूसरा कप खुद रख लेती है और कहती है, माँ जी आपने गर्म पानी पी लिया है ना, जाइए जाकर आराम कर लीजिए, आप इस तरह बैठी रहोगी तो आपके सर का दर्द और भी तेज हो जाएगा। इतना कहते हुए खुद कहते हुए खुद चाय पी लेती है। तब बड़ी ही चालाकी से पड़ोसन चाची मंजू को कहती है, बहू ये क्या है, तुम सिर्फ मेरे लिए चाय लाई हो बस और कुछ नहीं? अरे कुछ नमकीन भी तो लाना चाहिए था ना साथ में, चलो जाओ मेरे लिए गर्मा गर्म पकौड़ियाँ ले आओ। फिर मंजू कहती है, हाँ हाँ चाची जी, क्यों नहीं क्यों नहीं, बस आप कुछ देर रुक जाइए, आपके लिए पकौड़े तलती हूँ। इतना कहते हुए मंजू किचन में चली जाती है और पड़ोसन चाची से कहती है, दीदी हम सब समझ रहे हैं, मंजू बहू का स्वभाव आपके प्रति हमें कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। उसने आपको एक कप चाय तक नहीं दिया, जबकि पता है उसको आपको चाय की लत है। कोई बात नहीं, आप ऐसा करो ना, मेरी चाय ले लो और जल्दी से पी जाओ। राधा जी को राधा जी मना कर रही थी कि हम चाय नहीं पिएंगे बहन, तुम ही पी लो, लेकिन बहुत जिद करने के बाद पड़ोसन की बात मान राधा जी चाय पी लेती हैं। धीरे धीरे उनके सर का दर्द ठीक हो जाता है। फिर मंजू बहू पकौड़े लेकर आती हैं और कहती हैं पड़ोसन चाची को, देखिए चाची जी, हम आपके लिए गर्मा गर्म करारे पकौड़े तल लाए हैं, आपको चाय कैसी लगी, अच्छी तो बनी थी ना? पड़ोसन चाची से रहा नहीं जाता है और कहती है, देखो मंजू बहू, हम वो सब तो ठीक है, तुम मेरे लिए इतना कुछ कर रही हो, ये एक कप चाय पीना और पिलाना कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ बड़ी बात तब है जब ये किसी के लिए ना पिए तो सर दर्द बन जाए। देखो मंजू बहू, हमें तो राधा दीदी ने कुछ नहीं बताया, लेकिन हमें इतने सालों का तजुर्बा है, सही गलत की पहचान है। तुमने अपनी सास को एक कप चाय क्यों नहीं दिया?
बेचारी सर दर्द से फटा जा रहा था इनका। वे तो हम अपना चाय दीदी को पिला दिए और इनका सर दर्द ठीक हो गया। तुम्हें अपनी सास का ख्याल रखना चाहिए था ना? हमें तुमसे यह उम्मीद नहीं थी मंजू बहू। अगर तुम्हारी सास अपने घर की ज़िम्मेदारी को निभा रही है तो तुम्हें भी इनका ख्याल रखना चाहिए था ना?
तुम्हें एक अच्छी बहू होने के लिए बहुत बड़ा पहाड़ नहीं तोड़ना पड़ेगा, बल्कि अगर घर के लोगों के छोटे मोटे चीज़ों, खाने पीने, सोने, उठने बैठने और बातें करने के ऊपर ध्यान दिया जाए तो तुम समाज में एक अच्छी बहू कहलाओगी और परिवार के लोगों में प्यार भी बना रहेगा। यह सुनकर मंजू बहू का शर्म से सर झुक जाता है और उसे अपने किए कराए पर पछतावा आने लगता है और कहती है, चाची जी आप सही कह रही हैं। माँ जी आज से मैं आपके चाय का ध्यान रखूँगी, आपको टाइम पर चाय मिल जाएगा ताकि आपके सर में दर्द ना हो, बस आप हमें माफ़ कर दीजिए। तो ये थी आज की छोटी सी शिक्षाप्रद कहानी दोस्तों, आप सबको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। हर हर महादेव, धन्यवाद।